इस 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 ड्रे इस प्लस फॉर वाइं कर्स्ट कर्स्ट तो थे यहां से रपन देखे तो लाइन लइन और ना पने पास 3x plus 4y minus of 24 is 0 और जो line L2 given है वो given है अपने पास 4x plus 3y minus of 24 is 0 अगर मैं दूसरा line पेर देखुँ तो a b जो intersection point है वो किया किसके साथ intersection point है line x is 0 and y is 0 तो basically x y is 0 के साथ इस line का intersection point क्या है a and b और similarly इस line का जो intersection point है x is 0 और y is 0 के लिए जो intersection point है वो क्या है c and d c and d जो point of intersection है वो क्या है इस line का x is 0 line के साथ और y is 0 line के साथ और a और b point क्या है इस line का intersection point with x is 0 और x is 0 तो basically यह क्या है line pair अगर अगर आपन देखे तो यह क्या लिखा हुआ x y is 0 यहाँ भी line pair x y is 0 जीरो अब अगर मैं equation लिखो curve का अपन लिखे equation of curve ठीक है equation of curve passing from passing from a b c and d ठीक है इस चारू कौन से अगर मैं equation pass करती हुए equation जो पास कर रही है वो basically क्या किस point से pass कर रही है वो इस line L1 का इस line pair से intersection point जो उससे pass कर रही है और यह line जोगी बनने यह इस line पर एक्स वाइज कर रिख सकते हैं इसको अपन किस form में लिख सकते हैं इसको अपन लिख सकते हैं L1 into L2 plus lambda times of xy to 0 यह यहां पर इन चारू point से pass करते हुए कर्व की equation अपन लिख सकते हैं तो यह basically क्या लिखा हुआ हुआ है यह लिखा हुआ है 3x plus में 4y minus में 24 यह L1 की equation है और L2 की equation अगर पन दिक हो दिया गिवान है 4x plus 3y minus of 24 और आज अगे यहां पर प्लस lambda times of xy to 0 यह family of curve की से जो relation आता है उसी को अपन ने यूज किया इन चारू point of intersection बिसकी लिए चारू point of intersection किस का point of intersection है इन दोनों line pair का ठीक है यह दोनों line pair इसका xy line pair के साथ point of intersection है तो family of curve जो अपन लिखेंगे वो क्या लिखेंगे यह दिस curve प्लस lambda times of xy कर्व यह वाला line pair प्लस lambda times of यह वाला line pair ठीक है अब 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 इसको अगर पन simplify करेंगे तो simplify करके यह value आजएगा अगर पने इसको simplify करेंगे यह आजएगा अपने पस 12x square आजएगा यहाँ पर 12x square प्लस 12y square प्लस 12y square और यहाँ पर इसकी value आजएगी और यहाँ पाजएगा प्लस में 576 is equals to 0 अब अगर पन देखें तो यहाँ पर lambda एक variable quantity है अगर अपन यहाँ पर lambda के value मैं यहाँ पर minus of 25 देखू ले तो यह क्या आजएगा curve is ठीक है तो curve is क्या आजएगा इस case में यहाँ आजएगा आपने पास circle अगर lambda value minus 25 देखे तो यह curve क्या आजएगा circle otherwise यहाँ से पन क्या बोल सकते हैं four different values of four different values of lambda curve can be curve can be parabola ठीक है यह parabola भी हो सकता है ellipse भी हो सकता है और हैपर बोला भी हो सकता है ठीक है different value of lambda के लिए यह ellipse parabola है पर बोला भी हो सकता है और lambda इसको मैंस 25 पर यह circle भी हो सकता है तो इसमें अपना answer क्या आजएगा कर्भ जो होगा जो a b c d से पास कर सकता है यह multiple correct हुआ जिसका answer 4 वह सकता ठीक है तो a b c d 4 option correct अगर multiple correct हुआ तो ठीक है कर दो कर दो